गुड़िया, उठो बेटी, अभी तक सोई हुई हो, जाओ और दूध ले आओ।
हर रोज की तरह गुड़िया की मम्मा गुड़िया को उठाती है और दूध लाने का कहती है। गुड़िया ये काम बहुत शौक से करती थी क्योंकि उस बहाने उसे बाहर थोड़ा घूमने का मौका जो मिल जाता था।
मम्मा, बाल्टी कहाँ है?
ये लो बाल्टी और पाँच रुपए, जाओ और जल्दी वापस आना बेटी, आपको नाश्ता देकर मुझे भोजन लेने भी जाना है। फिर गुड़िया अपनी मम्मा से पैसे और बाल्टी लेकर दूध लेने चली जाती है। वो खुशी खुशी जा रही थी। वो कभी ऊंचाई में उड़ती तो कभी नीचे आ जाती। सुबह सुबह की ठंडी हवा उसे छूकर गुजर रही थी और उसे बहुत अच्छा लग रहा था। फिर जग्गू कौवा जो बहुत शरारती था, रास्ते में उसे रोक लेता है।
गुड़िया, कहाँ जा रही हो? रुको, मेरी बात सुनो।
मैं दूध लेने जा रही हूँ।
परंतु दूध वाले अंकल ने तो अभी दुकान ही नहीं खोली। मैं अभी अभी वहीं से आ रहा हूँ, चलो थोड़ा खेल लेते हैं।
गुड़िया मासूम थी, वह जग्गू कौवे के झूठ को सच समझ लेती है।
चलो फिर हम थोड़ी देर खेलते हैं, तब तक दूध वाले अंकल भी आ जाएंगे।
छुपन छुपाई खेलते हैं, आप अपनी बाल्टी वहाँ मेरी बाल्टी के पास रख दें।
गुड़िया अपनी बाल्टी और अपने पैसे जग्गू की बाल्टी के पास ही रख देती है।
चलो गुड़िया, पहले आप छुपो और मैं ढूंढता हूँ।
और आप चीटिंग ना करना, अपनी आंखें बंद करके पाँच तक गिनो।
और ऐसा कहते हुए गुड़िया छुपने चली जाती है।
एक दो तीन, पहले तुम्हारे पैसे तो चुरा लूं गुड़िया, फिर ढूंढूंगा तुम्हें।
और जग्गू कौवा गुड़िया की बाल्टी से उसके पैसे चुरा लेता है जिसका उसे दूध लेकर जाना था।
गुड़िया, मैं हार गया, आ जाओ, मैं हार गया।
मुझे पता था तुम मुझे ढूंढ नहीं सकोगे।
चलो गुड़िया चलें, अब तक दूध वाले अंकल आगे होंगे।
गुड़िया जैसे ही अपनी बाल्टी में देखती है, वहाँ तो उसके पैसे ही ना थे। गुड़िया रोने लग जाती है।
मेरे पैसे, मेरे पैसे कहाँ गए? अभी अभी तो मैंने अपने पैसे अपनी बाल्टी में रखे थे। जग्गू, जग्गू, मेरे पैसे वापस दो, मेरे पैसे तुमने ही चुराए होंगे।
चल भाग, मुझे कोई चोर समझती हो? मैंने नहीं चुराए तुम्हारे पैसे, कहीं गिरा दिए होंगे।
ऐसा कहते हुए जग्गू कौवा वहाँ से चला जाता है।
अब मैं दूध कैसे लेकर जाऊं? अगर ऐसे गई तो मम्मा डांटेंगी।
गुड़िया ऐसे रोती रहती है और फिर कुछ देर रोने के बाद गुड़िया खाली ही अपने घर लौट जाती है। अरे गुड़िया, आप रो क्यों रही हैं और दूध क्यों नहीं लाई आप?
मम्मा मम्मा, मेरे पैसे मेरे पैसे कहीं खो गए। मम्मा, मैंने बहुत ढूंढे परंतु मुझे नहीं मिले।
अच्छा अब चुप कर जाओ, रास्ते में कहीं खेलने लग गई होगी इसलिए तुम्हारे पैसे खो गए हैं।
हाँ मम्मा, मैं जग्गू के साथ छुपन छुपाई खेलने लग गई थी और फिर मेरे पैसे कहीं गुम हो गए।
मैंने कितनी बार आपको जग्गू से खेलने से मना किया है, वो अपने माँ बाप की तरह चोर है, उसने तुम्हारे पैसे भी चुरा लिए होंगे।
अब अगर उसकी मम्मा पूछे तो बता ना देना। ये काम तो तुमने बहुत अच्छा किया। वैसे कालू जी, सारी उम्र मैंने और तुमने उस चिड़िया का जीना हराम किए रखा और अब हमारा जग्गू उसकी बेटी को उल्लू बना आया।
ऐसे वो सारा परिवार हंसने लग जाता है।
मम्मा मम्मा, मैंने उसे पता ही नहीं लगने दिया, वो छुपने गई तो मैंने उसके पैसे छुपा लिए।
ऐसे ही दूसरे रोज जब गुड़िया फिर से दूध लेकर वापस आ रही थी तो जग्गू कौवा फिर से उसे रोक लेता है।
गुड़िया, क्या आपकी मम्मा ने कल आपको मारा था?
नहीं, मेरी मम्मा मुझे नहीं मारती, मेरी मम्मा बहुत अच्छी हैं और आप जाएं, मम्मा ने मुझे आपसे खेलने से रोक रखा है।
गुड़िया का यही कहना था कि जग्गू को गुस्सा आ जाता है और वो गुड़िया की दूध वाली बाल्टी को गिरा देता है।
दुष्ट कौवे, ये क्या किया आपने? आपने मेरा सारा दूध ही गिरा दिया।
अगर कल मार नहीं पड़ी तो आज पड़ेगी।
ऐसा कहते हुए जग्गू वहां से भाग जाता है।
मैं भी अपनी मम्मा को साथ लेकर अभी तुम्हारी मम्मा को बताती हूँ।
फिर गुड़िया अपनी मम्मा को साथ लेती है और गौरी के पास जाती है।
गौरी बहन, आपका जग्गू मेरी गुड़िया को हर समय तंग करता है। आंटी आंटी, कल जग्गू ने मेरे पैसे चुरा लिए और आज मेरा दूध गिरा दिया। वो हमेशा मुझे तंग करता है।
तो क्या तुम्हारे कहने पर मैं अपने बेटे को मारने लग जाऊं? तुम मेरे बेटे से दूर रहा करो, तुम्हें पता तो है मेरा जग्गू थोड़ा शरारती है।
गौरी बहन, अगर आप उसे रोकेंगी नहीं तो एक ना एक दिन उसकी कोई शरारत उसे नुकसान भी पहुंचा सकती है।
तुम जाओ यहाँ से, मैं रोक लूंगी अपने बेटे को, मुझे ज्यादा चू चू ना सुनाओ।
फिर चिड़िया अपनी बेटी को साथ लेकर वहां से चली जाती है।
गुड़िया बेटी, आज के बाद अगर जग्गू आपको बुलाए तो उसकी कोई बात नहीं सुननी और उसके पास रुकना भी नहीं।
मम्मा, मैं कब उसके पास जाती हूँ? वो तो खुद मुझे हर रोज तंग करता है।
ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और फिर एक दिन गुड़िया नदी पर जा रही थी कि जग्गू पीछे से आकर गुड़िया से कहता है,
गुड़िया चलो पहाड़ों पर चलें, वहां जाकर खेलेंगे।
परंतु गुड़िया जग्गू की बात सुनी अनसुनी करते हुए आगे बढ़ जाती है और जग्गू कौवा अकेले ही पहाड़ों की तरफ चला जाता है।
इस सुराख में यकीनन किसी पक्षी के छोटे बच्चे होंगे, चलो मैं उन्हें तंग करता हूँ।
ऐसा सोचते हुए जग्गू कौवा पेड़ के सुराख में घुस जाता है।
मुझे दो दिन लग जाएंगे अपनी बहन की शादी में और मैं अपने घर का दरवाजा बाहर से बंद कर देता हूँ।
ऐसा सोचते हुए वो पक्षी अपने घर का दरवाजा बाहर से बंद कर देता है और चला जाता है। जग्गू जो उस सुराख में था शोर मचाता है,
मुझे बाहर निकालो, कोई मुझे बाहर निकालो, मैं अंदर हूँ।
परंतु वहाँ कौन था जो उसकी आवाज सुनता। ऐसे ही शाम हो जाती है।
कालू जी, मेरा जग्गू अभी तक नहीं लौटा, न जाने कहाँ चला गया है। चलो तो उसे कहीं देखते हैं, कहीं वो कबूतर के पास ना चला गया हो। चलो पहले कबूतर के पास जाते हैं।
कबूतर, कबूतर, मेरा बेटा जग्गू सुबह से कहीं गया हुआ है, तुम्हारे पास तो नहीं आया?
नहीं गौरी बहन, मेरे पास तो नहीं आया। आप चिड़िया के पास जाएं। जग्गू हर समय चिड़िया की बेटी गुड़िया को तंग करता रहता है। हो सकता है कि आज फिर उसे तंग करने उसके ही घर गया हो।
फिर गौरी और कालू चिड़िया के पास जाते हैं।
चिड़िया बहन, मेरा जग्गू ना जाने कहाँ चला गया, सुबह से गायब है।
गौरी बहन, मैंने तो गुड़िया को जग्गू से खेलने से रोक रखा है, वो इसे हर समय तंग करता है। आंटी, जग्गू अभी तक घर वापस नहीं आया?
नहीं बेटी, वो तो सुबह ही घर से निकल गया था, अब तक नहीं लौटा।
मम्मा, मुझे पता है जग्गू कहाँ होगा। मम्मा, मैं जाती हूँ।
जाओ बेटा और ढूंढो कहीं से जग्गू को। फिर गुड़िया तुरंत पहाड़ों की तरफ जाती है, क्योंकि जग्गू जाते हुए गुड़िया को बता कर जो गया था कि मैं पहाड़ों की तरफ जा रहा हूँ।
गुड़िया पहाड़ों पर जाकर जग्गू को आवाज़ देती है।
जग्गू जग्गू, तुम कहाँ हो?
मैं यहाँ हूँ, मैं यहाँ इस पेड़ के सुराख में फंस गया हूँ।
आवाज़ सुनकर गुड़िया उस सुराख का दरवाज़ा खोलती है तो जग्गू पसीने से भीगा हुआ बाहर निकलता है।
जग्गू, तुम इस सुराख में कैसे?
मैं इस सुराख में शरारत करने के लिए घुसा था और किसी ने बाहर से दरवाज़ा बंद कर दिया और मैं अंदर ही फंस गया।
चलो घर, आपकी मम्मा हमारे घर में बैठी बहुत रो रही हैं।
गुड़िया, मैंने आपसे इतना बुरा किया, आपके पैसे चुराए, दूध गिरा दिया और आपने फिर भी मेरी जान बचाई। मैं बहुत बुरा हूँ।
अब जल्दी से घर चलो, आपकी मम्मा बहुत परेशान है।
फिर गुड़िया और जग्गू वापस आते हैं।
मेरा जग्गू, मेरा जग्गू कहाँ चला गया था मेरे बेटे?
जग्गू अपनी मम्मा को सारी बात बताता है, जिसे सुनकर गौरी बहुत शर्मिंदा थी।
चिड़िया बहन, मुझे माफ कर दें, आज गुड़िया के ही कारण मेरा बेटा जिंदा है। अब हमारे जग्गू को भी एहसास हो गया है कि ऐसे हर समय शरारतें करने से कभी-कभी हम बड़ी मुसीबत में पड़ जाते हैं।
गौरी बहन, हमें शुरू से ही अपने बच्चों को अच्छे काम सिखाने चाहिए ताकि कल हम उन्हें एक अच्छा और सच्चा पक्षी बना सकें। उस दिन के बाद जग्गू गुड़िया का पक्का और सच्चा दोस्त बन जाता है और फिर कभी कोई शरारत नहीं करता।
गौरी, हमारा जग्गू अब बड़ा हो गया है। मैं सोच रहा हूँ कि अब अपने जग्गू की शादी कर दें।
कालू जी, सोच मैं भी यही रही हूँ, परंतु मैं अपने जग्गू का ब्याह किसी अमीर घर की कवि से करूँगी। तुम्हें तो पता है, काम काज तो होता नहीं है मेरे जग्गू से। अगर मेरे बेटे के ससुराल वाले अमीर होंगे तो अच्छे बुरे समय में ध्यान तो रखा करेंगे मेरे बेटे का।
गौरी, अमीरी और गरीबी सब भगवान के हाथ है। हम कोई सुंदर सी कव्वी को देखकर ब्याह लेते हैं जग्गू को।
ऐसा तुम सोचना भी ना, मैं तो अपने जग्गू का ब्याह अमीरों में ही करूँगी और मैंने तो अपने जग्गू के ससुराल वालों से अपने लिए एक सोने का हार भी लेना है।
बातें तो तुम ऐसे कर रही हो जैसे तुम्हारे मैके वाले बहुत अमीर हैं। मैंने भी तो तुमसे ब्याह किया ही था। मुझे अच्छे से याद है वो दिन जब मैं तुम्हें ब्याहने गया था तो तुम्हारी माँ ने उस दिन भोजन भी मुझसे मांग कर खाया था।
तो फिर क्यों मिन्नतें कर रहे थे मेरी माँ की? तुम्हारे जैसे गरीब और चोर उचक्के से मैंने ही शादी कर ली, और कोई कव्वी होती तो कब का छोड़कर चली गई होती तुम्हें।
तुम्हारा मुकाबला मैं नहीं कर सकता। कबूतर बता रहा था कि पास वाले जंगल में एक कौवों का परिवार है, उनकी एक बेटी है और वो शादी करना चाहते हैं अपनी बेटी की। अगर मन माने तो सुबह मिल लेना कबूतर से।
देखूंगी, सुबह तो होने दो। जग्गू मेरे बेटे, कहीं शादी के बाद अपनी माँ को भूल ना जाना।
मैं अपनी माँ का ही कहना मानूंगा, जैसे मेरी माँ मुझे कहेगी मैं वैसा ही करूँगा।
कितनी तेज चोंच है मेरे जग्गू की, मेरा चुन्ना मुन्ना सा बेटा। और फिर रात हो जाती है और वो सब सो जाते हैं।
कोई पैसा धेला भी है उनके पास या गरीब ही है वो परिवार? गोरी बहन, मैं और चिड़िया गए थे एक दिन दूसरे जंगल, वहाँ नदी पर मिली थी उस कौवे की माँ मुझे।
और फिर बातों बातों में उसने अपनी बेटी के रिश्ते के लिए कहा हमें।
शादी तो करना है मुझे भी अपने जग्गू की। कबूतर, क्यों ना हम जाकर बात कर रहे हैं उनसे, और मैं देख भी लूंगी अपनी बहू को। हम भोजन लेने जा ही रहे थे, चलो आज उस दिशा में चले जाते हैं और दिखा लाते हैं तुम्हें वो कौवी।
और फिर गोरी कौवी चिड़िया और कबूतर के साथ अपनी बहू देखने चली जाती है।
धूप तो थी लेकिन इतनी भी तेज ना थी, इसलिए वो उड़ते रहते हैं। वो नदी के ऊपर से उड़ते हैं और फिर वो दूसरे जंगल पहुंच जाते हैं।
कव्वी बहन, ये गोरी कव्वी है, ये देखने आई है आपकी बेटी को अपने बेटे के लिए।
नमस्ते बहन जी। नमस्ते। जग्गू है मेरे बेटे का नाम, लाखों कौवों में एक है, तेज चोंच है, काला गहरा रंग, मोटी मोटी आंखें हैं मेरे जग्गू की। मेरी बेटी भी बहुत सुंदर है और सबको अपने बच्चे सुंदर ही लगते हैं। चंबेली है नाम मेरी बेटी का। गोरी बहन, आप बताएं, आपको चंबेली कैसी लगी? देखने में तो सुंदर है, कोई काम वाम भी सिखा रखा है अपनी बेटी को तुमने? गोरी बहन, मेरी बेटी सब काम कर लेती है, जैसे भोजन की खोज, घोंसला बनाना और बारिश में उड़ना, सब सिखा रखा है मैंने अपनी बेटी को।
चंबेली तो अपने रिश्ते की बात सुनकर शर्माए ही जा रही थी। वो एक अच्छी कव्वी थी और वो बहुत मेहनती भी थी।
कव्वी तो मुझे आ गई है पसंद। दहेज में क्या क्या दोगी अपनी बेटी को? जो दोगी तुम्हारी बेटी के ही काम आएगा। मेरे मैके वालों ने तो मेरे पति को एक नया और सुंदर सा घर बना कर दिया था।
ये बात सुनकर कबूतर की हंसी निकल जाती है।
गोरी बहन, कालू की बात कर रही हो ना?
कबूतर चुप कर जाओ, ऐसा ना हो कि गोरी हमारे ही पीछे पड़ जाए।
बहन जी, चंबेली के पापा तो तभी मर गए थे जब चंबेली अंडे से अभी निकली ही थी। मेरे पास दहेज में देने को तो कुछ नहीं है, लेकिन मैंने अपनी बच्ची को पढ़ा लिखा कर एक अच्छी कवि बनाया है। बस यही आभूषण है मेरी बच्ची के पास, और एक ये सोने का हार है, ये दूंगी मैं अपनी बेटी को। ये मुझे मेरी माँ ने दिया था। सोने का है ना? असली सोने का है। बहन, मुझे ये रिश्ता स्वीकार है। अगर मेरे जग्गू को देखना है तो हमारे साथ ही आ जाओ। चिड़िया और कबूतर मेरे पुराने जाने वाले हैं, ये रिश्ता लेकर आए हैं तो फिर अच्छा ही होगा। तो फिर कल आ जाएंगे अपने जग्गू की बारात लेकर,
जैसे आप सबकी इच्छा।
अब हम चलते हैं कव्वी बहन, कल मिलेंगे। और फिर वो सब वहाँ से चले जाते हैं।
चिड़िया कितनी लालची है ये गोरी भी, हार का सुनकर तो तुरंत रिश्ते के लिए हाँ कर दी।
ये तो है ही लालची, अब देखें अपनी बहू के साथ क्या करती है। और फिर शाम हो जाती है और वो दोनों अपने अपने घरों को चले जाते हैं।
वो हार तो बहुत सुंदर था, अगर वो हार मुझे मिल जाए तो मैं तो जंगल की सबसे सुंदर कवि बन जाऊं। अगर मैं उसे बिहा कर ले भी आई तो वो कौन सा वो हार मुझे दे देगी।
और फिर गोरी के दिमाग में एक शैतानी आती है और वो अपने घर चली जाती है।
देख आई हो रिश्ता?
देख तो आई हूँ, लेकिन मेरा मन नहीं मान रहा। गरीब सा परिवार है, दहेज में देने को भी कुछ नहीं है और कव्वी भी ज्यादा सुंदर नहीं है।
मुझे तो पहले ही पता था, जैसे तुम्हारा मन करे मुझे क्या।
और फिर रात हो जाती है और कालू तो सो जाता है, लेकिन गोरी कव्वी ने कोई और ही योजना बनाई हुई थी।
जग्गू चलो, हमें दूसरे जंगल जाना है। लेकिन मम्मा इस समय चोरी करना है और तुम्हें मैंने अच्छे से सिखा रखा है कि चोरी रात को ही की जाती है। चोरी? मम्मा फिर तो बहुत मजा आने वाला है, लेकिन मम्मा क्या चोरी करना है? जग्गू यहाँ मैं गई थी ना आज तुम्हारा रिश्ता देखने, वो कव्वी तो मुझे सुंदर नहीं लगी, लेकिन एक हार है उनके घर में, वो तो है भी सोने का, वो चुराना है मुझे। शादी तो मैं अपने जग्गू की कर ही दूंगी, कोई सुंदर सी कव्वी देखकर।
तो फिर चले मम्मा, पापा भी सो गए हैं। और फिर गोरी कव्वी अपने बेटे जग्गू को साथ लेकर दूसरे जंगल हार चुराने चली जाती है। वो तो ऐसे उड़ रहे थे जैसे उनके पंख बिजली से चल रहे हों। वो नदी से गुजरते हैं, रास्ते में कोई पक्षी उन्हें नहीं मिलता। गोरी कव्वी खिड़की में से देखती है।
जग्गू तुम यहीं बैठो, मैं जाती हूँ घर के अंदर, और तुम इधर उधर ध्यान रखना।
और फिर गोरी कव्वी उस कव्वी के घर के अंदर चली जाती है। हार कहाँ पड़ा था ये तो वो पहले ही देख गई थी, इसलिए वो तो सीधी हार के पास जाती है। और फिर जैसे ही गोरी हार उतारने लगती है तो मम्मा कव्वी की आंख खुल जाती है।
चोर चोर, मेरे घर में चोर आ गए।
गोरी कव्वी जैसे ही भागने की कोशिश करती है तो उसकी पूंछ वहां पड़े दिए से लग जाती है और उसकी पूंछ को आग लग जाती है।
गोरी बहन ये क्या, आप मेरा हार चोरी करने आई थी? जो भी हुआ सब बताऊंगी, पहले मेरी पूंछ की आग बुझा दो। कभी मेरा शरीर जल रहा है, मैं सब बताऊंगी, मेरी पूंछ की आग बुझा दो। अच्छा यही है, तुम यहाँ से भाग जाओ और खुद ही बुझाओ अपनी पूंछ की आग।
ये कहते हुए वो कव्वी पास में पड़े डंडे की तरफ बढ़ती है, लेकिन गोरी भाग जाती है।
भाग जग्गू भाग, पकड़े गए हम। मम्मा मम्मा आपकी पूंछ तो जल रही है।
लेकिन गोरी तो रात में जलती हुई पूंछ के साथ ऐसे उड़ती जा रही थी जैसे कोई रॉकेट जा रहा हो। और फिर गोरी कौवी की पूंछ टूटकर गिर जाती है और उसे बुरे काम की सजा मिल जाती है। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि बुरे काम का बुरा अंजाम ही होता है। प्यारे दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं कि गोरी कौवी क्या चुराने गई थी? और अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना।